हेलो एवरीवन, आज हम बनाएँगे सबके फेवरेट सैंडविच। दो तरह के सैंडविच हम बनाएँगे जो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनते हैं। तो सैंडविच बनाने के बहुत सारे तरीके होते हैं, मैं आपके साथ अपना शेयर करने वाली हूँ। I hope आपको बहुत पसंद आएगा। तो वीडियो अगर पसंद आने लगे तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। आइए रेसिपी स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम बनाएँगे simple sandwich जो आमतौर पे घरों में बनाए जाते हैं। तो उसके लिए हम एक ब्रेड स्लाइस ले लेंगे और उसके ऊपर घी या butter जो भी आपके पास है अच्छे से लगा लेंगे और उसके बाद इसके ऊपर green chutney लगाएँगे। अगर बच्चों के लिए बना रहे हैं तो green chutney की जगह आप शेजवान सॉस भी लगा सकते हैं। अब चटनी लगाने के बाद दूसरी ब्रेड स्लाइस लेंगे और उसके ऊपर केचप लगा लेंगे। तो क्या आप इस बात का रीज़न जानते हैं कि ब्रेड स्लाइस के ऊपर चटनी या सॉस लगाने से पहले butter या घी क्यों लगाया जाता है? ताकि काफ़ी हद तक उसके पोर्स बंद किए जा सकें, चटनी सॉस बाहर ना आए और ब्रेड भी बहुत ज़्यादा सोगी ना हो। अब हम ले लेंगे ब्रेड का वो वाला स्लाइस जिसके ऊपर चटनी लगाई है और उसके ऊपर इस तरह से उबले आलू पतले पतले स्लाइसेस में कट करके लगा देंगे। अब आलू लगाने के बाद इसके ऊपर थोड़ा सा chaat masaala स्प्रिंकल कर देंगे। आप चाहें तो इसी स्टेज पे kali mirch और नमक भी इसमें डाल सकते हैं। अब केचप वाली ब्रेड स्लाइस को अपोजिट करके उसके ऊपर रख देंगे और उसके ऊपर भी थोड़ा सा घी या butter हम लगा लेते हैं। अब इसके ऊपर हम लगाएँगे टमाटर के स्लाइसेस और टमाटर के साथ साथ इसमें हम लगाएँगे खीरे के स्लाइसेस। अगर आप कच्चा प्याज खाना पसंद करते हैं तो वो भी इसमें लगा सकते हैं। सैंडविच का टेस्ट और बढ़ाने के लिए इसके अंदर पनीर घिस के भी डाला जा सकता है, mayonese भी आप लगा सकते हैं, लेकिन पिज़्ज़ा चीज़ इसके अंदर नहीं डाला जाएगा क्योंकि इस सैंडविच को हमें गर्म नहीं करना है। तो थोड़ा सा kali mirch का पाउडर और नमक भी डाल देंगे इसके अंदर। तो simple sandwich जो हम बना रहे हैं उसके अंदर जो जो वेजीज मैंने ऐड करके आपको दिखाई है, प्लीज़ उसे ज़रूर डालिएगा, स्किप मत कीजिएगा, तभी सैंडविच का टेस्ट आने वाला है। तो वेजिस लगाने के बाद दूसरी ब्रेड स्लाइस ले लेते हैं और उसके ऊपर भी बिल्कुल हल्का सा घी हम लगा लेंगे। अब इसके एक तरफ में हम लगाएँगे थोड़ी सी tomato केचप और दूसरे तरफ में हम लगाएँगे थोड़ी सी green chutney. अब एक चीज़ का ध्यान आपको हमेशा रखना है कि यदि ये सैंडविच आप बच्चों के टिफ़िन के लिए बना रहे हैं तो भूल से भी इसमें हरी चटनी मत ऐड कीजिएगा, क्योंकि हरी चटनी हम चाहे जितनी मर्जी ड्राई बनाएं उसके अंदर काफ़ी ज़्यादा पानी रहता है जो थोड़ी ही देर में ब्रेड को सॉफ्ट कर देता है। तो जब भी किसी सैंडविच में आप हरी चटनी लगा रहे हैं तो बनने के बाद उसे तुरंत कंज्यूम कर लीजिए। तो ये लीजिए हमारा सैंडविच बिल्कुल तैयार है। अब इसे बिल्कुल ही अगर स्ट्रीट स्टाइल सैंडविच की लुक देनी है तो इसके कॉर्नर्स हम काट लेते हैं, उससे ये देखने में भी सुंदर लगेगा और खाने में भी एकदम से सॉफ्ट बनेगा।
और ये कॉर्नर्स जो हमने काटे हैं, इन्हें हम ब्रेड क्रम्स बनाने के लिए यूज़ कर सकते हैं। तो ये सैंडविच हमारा बिल्कुल तैयार है और ये देखिए कितने कम सामान से झटपट से हमने इसे बना लिया है और यकीन मानिए ये बहुत ही ज़्यादा यमी लगता है खाने में। तो बच्चों की हर वक्त यही डिमांड होती है कि मम्मा कुछ नया दो खाने के लिए, पुराना खाते खाते हम बोर हो चुके हैं। तो आपकी बार ये वाला सैंडविच बच्चों के लिए ज़रूर बनाइएगा, उन्हें बेहद पसंद आने वाला है। तो simple sandwich बना चुके हैं, अब बनाते हैं Bombay veg club sandwich, जो बहुत ही आसानी से बनाएँगे, बहुत ही टेस्टी बनेगा। उसके लिए हम एक डिप बनाएँगे, जिसकी रेसिपी मैं पहले भी शेयर कर चुकी हूँ, आप चाहें तो मेरे चैनल पे जाके देख सकते हैं। इसके अंदर मैंने दो चम्मच mayonese, दो चम्मच मलाई और डेढ़ चम्मच सॉस, काली मिर्च, नमक, ओरिगैनो और थोड़े से बारीक कटे हुए वेजेस ऐड किए हैं। अब हम एक ब्रेड स्लाइस ले लेंगे और उसके ऊपर लगाएँगे फिर से थोड़ा सा घी। तो घी की जगह आप butter भी लगा सकते हैं, लेकिन मुझे घी का टेस्ट ज़्यादा पसंद है, इसलिए मैं घी इस्तेमाल करती हूँ। अब इसके ऊपर ये वाली डिप बहुत अच्छे से लगा लेंगे। और मैंने इस डिप में थोड़ा सा टमाटर और प्याज बारीक बारीक काट के डाला है। आप चाहें तो कैप्सिकम, कैबेज, पनीर भी ग्रेट करके इसमें डाल सकते हैं। चाहें तो इसके अंदर थोड़ा सा पिज़्ज़ा चीज़ भी ग्रेट करके मिलाया जा सकता है। और mayonese और सब्ज़ी भी यदि कोई नहीं है आपके पास तो मलाई और केचप में kali mirch और नमक मिला करके भी इस डिप को बनाया जा सकता है। तो अच्छे से डिप लगा ली है, उसके ऊपर एक simple bread स्लाइस हम रख देंगे। तो इसके ऊपर हमें हरी चटनी लगानी है, लेकिन चटनी या केचप लगाने से पहले हम क्या करते हैं, जी हाँ, इसके पोर्स को थोड़ा सा बंद करने के लिए घी या butter लगाते हैं ताकि काफ़ी देर तक चटनी नीचे ना जाए। तो सभी सामानों के ऑप्शंस मैं आपको इसलिए बताती रहती हूँ कि यदि घर में आपके पास बहुत ही कम सामान है, कभी भी कोई पर्टिकुलर डिश बनाने के लिए, तो आप उसे बना सकें। मतलब ये ना सोचें कि आपके पास ये चीज़ नहीं है तो आप इस सामान को नहीं बना सकते हैं। तो इसके ऊपर भी हम थोड़ा सा उबला आलू बिल्कुल बारीक बारीक स्लाइसेस में कट करके लगा लेंगे, साथ ही में टमाटर लगा लेंगे, खीरा लगा लेंगे। तो आलू लगाने से सैंडविच का टेस्ट बहुत ही ज़्यादा बढ़ कर के आता है। आप आलू को ज़रूर लगाइएगा। तो मार्केट में जो वेज club sandwich मिलते हैं उनके अंदर आप हमेशा नोटिस कीजिएगा कि चाहे वेजीज जो मर्जी डाले गए हों, लेकिन उबला आलू ज़रूर ऐड किया जाता है। आलू लगाने से सैंडविच का क्रंच और टेस्ट तो बढ़ता ही है, साथ में सैंडविच थोड़ा सा हैवी भी हो जाता है, यानी कि एक सैंडविच एक बंदे की भूख मिटाने के लिए सफिशिएंट है। अब इसके ऊपर हम थोड़ी सी chilli flakes, oregano, chaat masala, मसाले अपने हिसाब से चटपटा करने के लिए हम डाल सकते हैं। अब एक ब्रेड स्लाइस और ले लेते हैं और उसके ऊपर केचप लगा लेंगे। आप चाहें तो रेड चिली सॉस भी लगा सकते हैं अगर थोड़ा सा स्पाइसी खाना पसंद करते हैं। अब इसको भी उल्टा करके हम ब्रेड के ऊपर रख देंगे। अब एक पैन ले लेते हैं।
अब पैन के ऊपर थोड़ा सा घी लगा लेंगे और उसके बाद इसके ऊपर अपना सैंडविच रख देंगे। तो फ्लेम थोड़ी सी मीडियम ही रखें ताकि सैंडविच अच्छे से क्रिस्पी हो सके। अब कुछ देर इसे बिना छेड़े हुए सिकने देंगे और ऊपर से भी इसके ऊपर घी या butter लगा देते हैं। डेढ़ से दो मिनट हो चुकी हैं सैंडविच को सिकते हुए, अब इसकी साइड चेंज कर देते हैं। परफेक्ट, कितना ज़्यादा क्रिस्पी बनाया है हमारा सैंडविच। अब दूसरी साइड भी इसी तरह से सेक लेते हैं दो से तीन मिनट तक। अब इसकी साइड भी हम चेंज कर लेते हैं और ये देखिए दोनों तरफ से सैंडविच क्रिस्पी हो चुका है, इसे प्लेट में निकाल लेते हैं। तो सैंडविच को हमेशा लो टू मीडियम फ्लेम पे सेका जाता है, थोड़ा सा टाइम ज़रूर ज़्यादा लगता है लेकिन सैंडविच एकदम से सुपर क्रिस्पी बनते हैं। तो सैंडविच को अब हम कट कर लेते हैं। मैं इसे दो पार्ट्स में डिवाइड कर रही हूँ। तो सैंडविच हमारा बहुत ही ज़्यादा डिलीशियस बन रहा है, जैसा कि आप देख ही सकते हैं। तो मुझसे तो वेट बिल्कुल भी नहीं हो पा रहा है, फटाफट से वीडियो एंड करके मैं इसे खाने वाली हूँ। तो आप इस सैंडविच को कब बना रहे हैं कमेंट्स में मुझे ज़रूर बताइएगा। तो सैंडविच पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। मिलते हैं अपनी अगली रेसिपी में, तब तक के लिए टेक केयर।